हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? मुझे आशा है और पूरी उम्मीद है कि आप लोग बहुत बेहतरीन होंगे। बिल्कुल बच्चों, देखो बच्चों, आज हम construction करेंगे। किसका construction करेंगे? 75 degree angle का construction करेंगे। और इस construction में हम जो यूज़ करने वाले हैं मेरे बच्चों, वो हम यूज़ करेंगे केवल और केवल compass को। किसको यूज़ करेंगे? केवल और केवल compass को यूज़ से, इसकी हेल्प से, जिसको हम compass या फिर प्रकाल कहते हैं, उसके यूज से, ठीक है, हम एक construct करेंगे, बनाएंगे कितना? 75 डिग्री का एंगल। ठीक है, इसका एंगल बनाएंगे 75 degree angle. हमें यहाँ पे प्रोटेक्टर मतलब ये जो चांदा होता है उसका यूज़ नहीं करना है, विदाउट इसके यूज़ से, बिना इसकी हेल्प से हमें बनाना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले बच्चों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, और चैनल पे जो फर्स्ट टाइम आ रहे हैं ना, फर्स्ट टाइम बिल्कुल मेरे बच्चे जो पहली बार आ रहे हैं, वो लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के अपने सेशन को। ठीक है, देखो बच्चों, अगर हम यहाँ पे 75 डिग्री का एंगल हमें construct करना है, कितना करना है? 75 डिग्री का एंगल अगर हमें बनाना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? फर्स्ट ऑफ ऑल हमें एक स्ट्रेट लाइन चाहिए। क्या चाहिए दोस्तों? हमें एक स्ट्रेट लाइन। चलिए हम एक स्ट्रेट लाइन ले लेते हैं। ये हमारा एक स्ट्रेट लाइन है जिसका हम कुछ नेम दे सकते हैं। हम इसको बोलेंगे ये हमारा ए है और ये हमारा बी पॉइंट है। ए बी क्या हो गया? ए बी स्ट्रेट लाइन हो गया। उसके बाद उसके बाद यहाँ पे आपको रिक्वायरमेंट होगी एक compass की, तो ये आ गया हमारा compass. ठीक है, अब ये compass लेने के बाद आपको क्या करना है, आपको एक आर्क सेलेक्ट कर लेना है। मतलब ये जो ये जो पॉइंटर है ना इसका, ये जो आप देख रहे हो पॉइंटर, इसको रखो पॉइंट ए पर। कहाँ पे रखेंगे? पॉइंट ए पर इसको हम रख देंगे। हो गया। अब इसको थोड़ा सा कम कर लेते हैं और यहाँ से एक सेमी सर्कल मतलब आधा वृत्त हम खींच लेते हैं। ड्रॉ कर लिया ना, बिल्कुल। अब इसको ऊपर ले आइए। जब हमने इसको construct कर लिया तो जिस पॉइंट से, जिस पॉइंट से मतलब इस पॉइंट से हमने ड्रॉ करना स्टार्ट किया था, मतलब मान लेते हैं इस पॉइंट को हम फर्स्ट पॉइंट मान लेते हैं। इस फर्स्ट पॉइंट पे फिर से compass को लाके रखना है। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट पे क्या करना है, फिर से compass को लाके ऐसे रख देना है और रखने के बाद एक कट यहाँ लगाना है। लगा दिया। अब जब पहला कट यहाँ पे लग गया, ठीक है, अब फिर से इसको ऐसे उठाइएगा और एक बात याद रखिएगा, इनके बीच की जो डिस्टेंस है उसको चेंज मत करिएगा, जितना डिस्टेंस है उतना ही रहने दीजिएगा। अब इसको यहाँ पे उठा के यहाँ रखिए, बिल्कुल यहाँ पे, और फिर से एक कट आपको क्या करना है, यहाँ लगा लेना है।
ठीक है, तो ये इतना गंदा नहीं लगेगा, बिल्कुल बेहतरीन सा कट लगेगा। यहाँ पे लग गया। अब इसको ऐसे उठाएंगे, एक कट यहाँ लगने के बाद एक कट आपको यहाँ ऊपर लगाना है। लग गया एक ऊपर कट। फिर इसको यहाँ पे उठाइएगा, यहाँ पे रखिएगा इस पॉइंट पे, और फिर से इस पॉइंट से एक कट आपका इस पॉइंट पे लग जाएगा। ये लग गया। अब जिस पॉइंट पे कट लगा है उस पॉइंट से आपको एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। ठीक है, जिस पॉइंट पे भी आपका कट लगा है वहां से क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ कर लेना है। चलिए पॉइंट से बढ़ाते हैं, और एक बात का ध्यान देना, ये जो लाइन है बिल्कुल इसके बीचों बीच जाए। ठीक है, जिस पॉइंट पे कट हुआ बिल्कुल इसके क्या होना है, बीचों बीच आना चाहिए। अब देखो बच्चों, अब यहाँ पे क्या, ये जो पॉइंट है जहां पे ये स्ट्रेट लाइन इसको इंटरसेक्ट कर रही है, इस पॉइंट को कुछ मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, चलो ए बी, हम इसको ओ मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, ओ मान लेते हैं। अब इस पॉइंटर को यहाँ से उठाइए और यहाँ रखिए जिस पॉइंट पे इसने इंटरसेक्ट किया है। ठीक है, रख दिया इसको। अब इसको यहाँ लाएगा, यहाँ पे एक कट लगा दीजिए, एक कट लग गया। फिर इसको इसी पॉइंट पर लेकर आइए जहाँ से था। अब यहाँ से इसको थोड़ा सा ऐसे टेंस करके फिर से एक कट यहाँ पे दे दीजिएगा। अभी देखिए ये कट पूरा कट नहीं हो पाया ना, तो फिर से इसको यहाँ पे लेकर आइए और फिर से थोड़ा और आगे बढ़ा दीजिए, ये कट हो गया। अब देखिए, अब ये जिस जगह पे कट किया है ना, हम वहां से फिर से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। फिर से क्या करेंगे, स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। तो चलिए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हैं। तो जब यहाँ से हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये स्ट्रेट लाइन बिल्कुल ऐसे जाएगी, बिल्कुल गया, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन चलेगी ना हमारी। अब देखो, अब ये जो एंगल मेजरमेंट हुआ है वो हो गया आपका 75 degree angle का मेजरमेंट हो गया। बताओ इसमें आपको कहीं प्रॉब्लम हुई कुछ कंस करने में? बिल्कुल नहीं सर, बहुत इजी था, बड़े आराम से हो गया। ठीक है, अच्छा अगर आपको लग रहा है कि नहीं सर ऐसे तो गलत है, ये 75 नहीं है, चलो बेटा चेक कर लेते हैं। ठीक है, आपके मन की बात भी हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो ये आ गया हमारे compass, सॉरी प्रोटेक्टर। अब प्रोटेक्टर को हम यहाँ रखते हैं और चेक करते हैं, तो सही से रखा जाए, बिल्कुल स्टेबल देख सकते हैं आप। आप देख सकते हो बेटा, ये बिल्कुल यहाँ पे देखो, ये 80 है, ये 80 है ना, और ये 70 है। 80 और 70 के बिल्कुल बीच में कितना आ रहा है, 75। देखो ये आपका क्या है, 75। ठीक है, देखा हमारा ट्रायंगल बिल्कुल सही, हमारा जो एंगल था बिल्कुल अच्छे से कंस्ट्रक्ट हो गया। तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आया होगा। अगर अभी नहीं आया तो एक बार वीडियो को फिर से देखो, इस बार थोड़ा स्लो मोशन में देखना, ठीक है, थोड़ा सा स्लो मोशन में देखिएगा, आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी। I hope मेरे बच्चों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक जरूर करना है और दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। तो चलो बच्चों मिलते हैं अगली वीडियो में एक दूसरे एंगल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों, अपना ख्याल रखना।